जैसा कैरेक्टर करके आई हूँ अभी, यानी कि जैसा कैरेक्टर मुझे उडारिया में मिला है, अब भी ऐसा ही स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर मिलना चाहिए। चलिए दोस्तों, बात करते हैं प्रियंका अर्चना के बीच क्या कुछ बातचीत हो रही है। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं Aditi शर्मा। तो हम देख रहे हैं लाइव फीड में प्रियंका अर्चना एक साथ बैठे हैं। यहाँ पर बातें हो रही हैं उडारियां के बारे में। प्रियंका बता रही है किस तरीके से सीन होते थे, किस तरीके से उनका एक स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर रहा है उडारियां का। जब उनसे डिवोर्स मांगा गया तो वो रोती धोती लड़की नहीं थी, डिवोर्स पेपर्स पे साइन करके मैंने मुंह पर मारे थे। वो सारे सीन जो है प्रियंका यहाँ अर्चना को बताती नजर आ रही है और कहीं ना कहीं दिल से ये चाहती है कि एक ऐसा ही किरदार प्रियंका को ऑफर हो जब वो बाहर जाए, यानी कि एक स्ट्रॉन्ग किरदार चाहती है प्रियंका कि ऐसा ही स्ट्रॉन्ग किरदार वो अब भी प्ले करे। दोस्तों, देखा जाए तो प्रियंका के लिए बहुत सारे ऑफर्स इंतज़ार कर रहे हैं, शायद कुछ तो उन्हें मिल भी चुके होंगे, उनकी टीम से बातचीत भी चल रही है, ऐसी भी खबरें सामने आ रही हैं। लेकिन उसमें से प्रियंका का मनचाहा कौन सा होगा ये फिलहाल bigg boss के घर से जब प्रियंका बाहर आएंगी तभी पता चलेगा। आप सभी को क्या है कहना, कमेंट्स में ज़रूर बताइए।